हेलो स्टूडेंट्स, आइए अब Gerund का अध्ययन करते हैं। ये, ये चौदह चैप्टर है, चौदहवां चैप्टर। इसमें इन्फिनिटिव पढ़ा दिए गए, इसके पहले आपको पार्टिसिपल पढ़ा दिए गए। अब चलिए Gerund देख लेते हैं। Gerund वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाकर बनता है। यह नाउन का कार्य करता है। नाउन की भांति यह सब्जेक्ट टू ए वर्ब यानी वर्ब का सब्जेक्ट हो सकता है, object to a verb verb का ऑब्जेक्ट हो सकता है, object to a preposition preposition का ऑब्जेक्ट हो सकता है, कंप्लीमेंट टू ए वर्ब माने वाक्य का मतलब वर्ब भी हो सकता है, वर्ब का कंप्लीमेंट माने पूरक होता है, वर्ब का पूरक भी हो सकता है। जैसे मतलब Gerund माने क्या होता है, Gerund की हिंदी बात करें तो इसकी हिंदी होती है संज्ञात्मक क्रिया, संज्ञात्मक क्रिया, या फिर इसका अर्थ दूसरा हिंदी होती है क्रियावाचक संज्ञा। ठीक है, ये संज्ञा का काम करती क्रिया है, इसलिए क्रियावाचक संज्ञा और संज्ञात्मक क्रिया, संज्ञा मतलब ऐसी क्रिया है जो संज्ञा का काम करती है, बात एक ही हुआ। तो ये जैसे इन्फिनिटिव क्या होता है कि सब्जेक्ट की जगह आ सकता है, ऑब्जेक्ट की जगह आ सकता है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो सकता है, कंप्लीमेंट हो सकता है वर्ब का, उसी तरह से इन्फिनिटिव भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि इन्फिनिटिव के अर्थ भी होता है क्रियार्थक संज्ञा, टू प्लस फर्स्ट फॉर्म है, वो भी संज्ञा का काम करती है, या Gerund भी संज्ञा का काम करती है। Gerund हंड्रेड परसेंट नाउन का काम करती है, इसलिए ये भी हो सकती है जहाँ जहाँ नाउन आ सकता है। उदाहरण देख लेते हैं, टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, तो walking is useful for health. तो ध्यान देना Gerund जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा देने से बनता है। तो वॉकिंग जैसे टहलना, walking is useful for health. अगर इसको ऐसा लिख सकते to walk is good useful for health, तब भी चल जाएगा, लेकिन तब इन्फिनिटिव हो जाएगा। कुछ क्रियाएं होती हैं इन्फिनिटिव Gerund दोनों से बना सकते हैं, लेकिन कुछ क्रियाएं ऐसी हैं जो जहाँ इन्फिनिटिव की जगह Gerund नहीं आ सकता, Gerund की जगह इन्फिनिटिव नहीं आ सकता। ये चीज़ आप डिटेल में आपको सिंटैक्स के चैप्टर में पढ़ाया गया है, वहाँ से भी आप कवर कर सकते हैं। तो walking is useful for health, walking आपका Gerund है, तो टहलना, तो Gerund की हिंदी शब्द के अंत में ना ने नहीं आता, जैसे इन्फिनिटिव का आता है उसी तरह से Gerund के भी हिंदी के शब्द के अंत में ना ने नहीं आता। अंतर यह है कि ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है, इन्फिनिटिव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगाने से बनती है। वह गीत गाना पसंद करती है, शी लाइक्स सिंगिंग सॉन्ग्स। अब देखिए पहले वाले वाक्य में सब्जेक्ट टू ए वर्ब यानी वर्ब आपका इज है, इज का वॉकिंग क्या है, सब्जेक्ट आ गया। दूसरे में लाइक्स माने पसंद करती है, क्या पसंद करती है, तो आपका सिंगिंग माने गाना, तो ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया। तो object to a verb, like verb का ऑब्जेक्ट है इसमें, इसमें इस वर्ब का सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों जगह आ सकते हैं। तीसरे वाक्य में देखिए तो वह नाचने की शौकीन है, she is fond of dancing. तो यहाँ ऑब्जेक्ट टू ए प्रीपोजिशन का काम कर रहा है। प्रीपोजिशन क्या है आपका, ऑफ है, ऑफ प्रीपोजिशन है, उसके बाद डांसिंग क्या आपका Gerund है। ये नहीं कि सोचिए कि इज के साथ I N G लगाया तो ये मेन वर्ब है, Gerund है क्योंकि वह नाचने की शौकीन है, ये अर्थ रहा है कि न कि रही है, वह नाच रही है। अगर शी is dancing होता तब ये कंटिन्यूस टेंस होता। उसकी आदत दूसरों को गाली देने की थी, his habit was abusing others. उसकी आदत थी एब्यूजिंग माने गाली देना, अदर्स माने दूसरों को। तो कंप्लीमेंट टू टू वर्ब आया यहाँ वाज क्या आपका वर्ब है, वर्ब के बाद जब कोई शब्द आता है उसके अर्थ को पूरा करता है तुरंत, तो उसको कंप्लीमेंट कर देते हैं। उसकी आदत थी पता नहीं क्या थी, ये अर्थ अधूरा है तो इसमें लिख दिया एब्यूजिंग अदर्स, दूसरों को गाली देना। ठीक है, तो इस, इसको हम कंप्लीमेंट कहते हैं।
पूरक कहते हैं। अब चलिए जो है आपको जो है आगे पढ़ा दिया जा रहा है एक्सरसाइज नंबर उनतीस। पहले तो आप इसको कर लीजिए, फिर मैं बोल रहा हूँ, मिला लीजिए। देखिए पहला है करने से कहना अधिक आसान है, ठीक है, करने से कहना अधिक आसान है। कहना का मतलब saying, saying is easier, easier माने अधिक आसान है, E S I E R, than doing, saying is easier than doing माने कहना अधिक आसान है, दैन डूइंग माने करने से। तो Gerund से हो गया इस तरह से। वे लोग शिकार मारने में होशियार होते थे, ठीक है, वे लोग मतलब those people कह दीजिए या दे ही कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। वर स्किल्ड माने होशियार होते थे शिकार करने में, इन हंटिंग, हंटिंग माने शिकार करना। वह दूध पीने की शौकीन है, हाँ तो वह दूध पीने का शौकीन है। He is fond of drinking milk, he is fond of drinking milk या टेकिंग मिल्क भी कह सकते हैं। वे विद्यार्थी हॉकी खेलना पसंद करते हैं, those students like to play hockey, like नहीं टू प्ले मत करिए, प्लेइंग हॉकी कह दीजिए, क्योंकि अब भाई यहाँ Gerund से बनाना। Those students like playing hockey. देखना ही विश्वास करना है, तो seeing is believing, seeing is believing. अगला है, अगर यही वाक्य इन्फिनिटिव होता to see is to believe, तब भी सही था। अखबार पढ़ना एक अच्छी आदत है, रीड, हाँ, reading the newspaper is a good habit. सात, सातवां है, दिन में सोना हानिकारक है, ठीक है, sleeping in the day time is harmful, sleeping in the day time is harmful, हानिकारक है। यही वाक्य इन्फिनिटिव बात है, to sleep in a day time, ठीक है, तब भी सही था। उसे झूठ बोलने के कारण सजा मिली, ठीक है, उसे झूठ बोलने के कारण सजा मिली मतलब ही वाज पनिश्ड, सजा मिली कहीं किताब में दिया, उसे सजा मिली किसके झूठ बोलने के कारण, on account of telling lies, on account of telling lies का दीजिए या टेलिंग ए लाई, बात देखिए हुआ ए लगा लिखा जाएगा लाई एक वचन लिखा जाएगा, नहीं तो लाइज लिखा जाएगा, तो नहीं लिखा जाएगा। He was punished for telling a lie. अगला है, शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ठीक है, drinking wine is harmful for health, drinking wine माने शराब पीना, ठीक है, इज हार्मफुल फॉर हेल्थ, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तैरना आसान कार्य नहीं है, swimming is not an easy work, swimming is not an easy work. वह घर का काम करने में दक्ष है, तो ही इज, हाँ दक्ष के अंग्रेजी होगा एक्सपर्ट या इस, ठीक है, he is expert किताब में दिया भी है दक्ष, या स्किल्ड भी कह सकते हो। इन डूइंग, ठीक है ना। अच्छा, घर का काम करने में ही is expert माने वह दक्ष है किसमें, घर का काम करने में, तो इसकी अंग्रेजी एक साथ दिया है। इन डिस्चार्जिंग हाउस होल्ड ड्यूटीज कह दो, इन डिस्चार्जिंग हाउस होल्ड ड्यूटीज, या नहीं तो आप इन डूइंग करोगे तो हाउस होल्ड वर्क कह सकते हो। इन डूइंग माने करने में, हाउस होल्ड वर्क माने घरेलू काम या घर का काम, या फिर आप डूइंग ना करना चाहो, इन डिस्चार्जिंग हाउस होल्ड ड्यूटीज जो किताब में दिया गया। अगला है, मेरी माँ उपन्यास पढ़ना पसंद नहीं, पसंद नहीं करती है। My mother does not like reading novels. आजकल मैं एक पुस्तक लिख रहा हूँ। Now it is माने आजकल, ठीक है, आगे एक पुस्तक लिखने में लगा हूँ। I am engaged, किसी काम करने में लग जाना तो इंगेज्ड उसको कहते हैं। I E N G A G E D, engaged, इसी माने सगाई करना भी होता है। I am engaged in writing a book. मुझे तुम्हारा समय बर्बाद करना पसंद नहीं है। I do not like, ठीक है, wasting your time. I do not like wasting your time या योर वेस्टिंग ऑफ टाइम। अगला है, दूध पीना स्वास्थ्य के लिए लाभप्रद है, तो टेकिंग मिल्क कह दो या drinking milk is useful for health. Taking milk is useful for health. Having milk भी आप कर सकते हो दूध पीने के लिए। चलिए उनतीस बी भी देख लेते हैं। उनतीस ए आपका हो गया, इसी पर आधारित था, बी भी इसी पर आधारित है, इसलिए इसको भी इस समय देख लेना। क्रिया के बाद Gerund अथवा इन्फिनिटिव में से जो उपयुक्त हो का प्रयोग करें। इसमें आपको छोड़ दिया है, इसके पहले वाले में इन्फिनिटिव का प्रयोग करना, ओ सॉरी Gerund का, इसमें चाहे आप इन्फिनिटिव लगा दिए, Gerund लगा दिए, जो आपको अच्छा लगे वही लगा सकते हो, सटीक लगे आपके हिसाब से। पार्टी में रंजना कुछ उखड़ी हुई सी प्रतीत होती थी, ठीक है ना, तो रंजना प्रतीत होती थी मतलब सीम्ड कह दो या अपीयर्ड भी कह सकते हो। सीम्ड सम अपसेट, माने कुछ अपसेट माने उखड़ी हुई या डिस्टर्ब भी कह सकते हो इन द पार्टी, ठीक है। सम माने कुछ होता है या सम वाट भी कह सकते हो, सम वाट माने कुछ कुछ होता है, एडवर्ब है। सीम्ड सम वाट अपसेट या सम अपसेट, हाँ, इन द पार्टी. सर्दी में मैं धूप सेकने का आनंद लेता हूँ। I take pleasure माने मैं आनंद लेता हूँ, ठीक है। बेस्किंग, धूप सेकना, बास्क द सन हो गया, बास्किंग द सन माने धूप सेकना in winter. I take pleasure basking the sun in winter. सरकार छोटे उद्योगों की सहायता करने के पक्ष में है। द गवर्नमेंट इज, सरकार है इन फेवर ऑफ, ठीक है, in favour of helping, helping माने होता है मदद करना, हाँ, छोट छोटे उद्योगों, तो स्मॉल इंडस्ट्रीज, छोटे उद्योगों।
अच्छा, मेरे पड़ोसी ने अपना मकान बेचने का निर्णय किया। माय नेबर, नेबर मीन्स पड़ोसी, हैज़ डिसाइडेड, निर्णय लिया है, of selling house, of selling his house, decided of selling या टू सेलिंग, टू सेल भी कर सकते हो, to sell his house, of selling का हो या टू सेल हिज हाउस, अपना मकान। मुझे गणित में विशेष योग्यता प्रा-, प्राप्त करने की आशा है, ठीक है, मुझे गणित में विशेष योग्यता प्राप्त करने की आशा है। I am, हम्म, आशा का मतलब क्या होता है? मुझे गणित में विशेष योग्यता प्राप्त करने की, सॉरी, गणित में विशेष योग्यता प्राप्त करने की सहायता करने, सॉरी, अच्छा, विशेष योग्यता प्राप्त करने की आशा है, ठीक है। तो मुझे आशा है, I am hopeful, मैं आशावादी हूँ, या मुझे आशा है, I am hopeful, या I have a hope भी कह सकते हो, बात देखिए हुआ, हाँ, I have a hope या I am hopeful, तब ऑफ हो जाता है, ठीक है। तो I am hopeful of या I have a hope of. अच्छा, गणित में विशेष योग्यता प्राप्त करने की, ऑफ अचीविंग, अचीविंग माने होता है प्राप्त करना, ऑफ अचीविंग विशेष योग्यता, ठीक है। तो विशेष योग्यता का मतलब क्या होता है? स्पेशल, ठीक है। अब यहाँ किताब स्पेशल मन तो विशेष होता है, लेकिन यहाँ आपको डिस्टिंक्शन होगा, डिस्टिंक्शन मतलब ज़्यादा नंबर पा गए तो जान लीजिए विशेष योग्यता उसी कहा जाता है। तो इसमें होगा I am hopeful of या I have a hope of, ठीक है। अचीविंग का दो या गेटिंग भी कर सकते हो, गेट माने भी प्राप्त करना, अचीव माने प्राप्त करना, गेटिंग डिस्टिंक्शन, डिस्टिंक्शन माने विशेष योग्यता, ठीक है। I have a hope of या I am hopeful of getting distinction in mathematics, गणित की अंग्रेजी लिख देना। क्या आप इस लेख को पढ़कर समाप्त कर चुके हैं चुके हैं? Have you finished, have you finished reading of this लेख, इस लेख को पढ़कर या, ठीक है, या इस किताब लेख का पढ़ना आप समाप्त कर चुके बात है। Have you finished reading of this लेख। अच्छा, अगला है, मेरी सभी सहेलियों ने मेरे भाई की शादी में सम्मिलित होने का वायदा किया है। My all friends, मेरी सभी सहेलियों ने, have promised, वादा किया, क्या वादा किया? टू, हाँ, अब सम्मिलित होना का मतलब वही, अब यहाँ पर शामिल होना। Have promised to appear in the marriage of my brother, to appear, appear माने प्रकट होना, सम्मिलित होना, उपस्थित होना। ज्वाइन भी कर सकते हो, I has promise to join the marriage of my brother, इसको भी कर सकते हो। न्यायाधीश ने मुलजिम को जमानत पर छोड़ने से इनकार कर दिया। तो न्यायाधीश मतलब द जज, ठीक है ना, इनकार करना का मतलब रिफ्यूज्ड कह दीजिए, द जज रिफ्यूज्ड, न्यायाधीश ने इनकार कर दिया। हाँ, टू रिलीज, ठीक है, to release the accused on bail, to release the accused माने दोषी को छोड़ने के लिए से, ऑन बेल माने जमानत पर, B A I L bail means होता है जमानत, किताब में दिया भी है, देखिए टू रिलीज ऑन बेल। अगला है, डॉक्टर की सलाह है कि तुम्हें शराब पीना तुरंत छोड़ देना चाहिए। तो डॉक्टर की सलाह है मतलब कि डॉक्टर ने सलाह दिया है। The doctor has advised that, doctor has advised that, या ऐसे भी सकते it is the advice of doctor that, बात एक ही बात, तुम्हें शराब पीना तुरंत छोड़ देना चाहिए। यू शुड, हाँ छोड़ देना का मतलब give up, give up drinking wine immediately, drinking wine immediately. मुझे आपको सूचित करते हुए खेद है कि आपको इस पद के लिए उपयुक्त नहीं पाया गया है। ठीक है, मुझे आपको सूचित करते हुए खेद है, तो आई हैव ए रिग्रेट या सॉरी भी कह सकते, आई एम सॉरी दैट, तब अब मुझे आई एम सॉरी या आई हैव ए रिग्रेट बात एक ही हुआ। I am sorry, I am sorry informing you that कह देना, आपको सूचित करते हुए कि I am sorry informing you that आपको इस पद के लिए उपयुक्त नहीं पाया गया। You have not been found suitable for this post, you have not been found suitable, आपको उपयुक्त नहीं पाया गया फॉर दिस पोस्ट, इस पद के लिए। या ऐसे भी कहते हैं you are not suitable for this post, तब, तब भी चल जाएगा, तुम आप इस पद के लिए योग्य नहीं हो, फाउंड के भी लिखने की जरूरत नहीं है। बात है कि वह पैसिव वॉइस में लिखा है कि you have not been found suitable for this post, active में लिखेगा you are not suitable for this post, बात एक ही हुआ। अगला है मैं फौज में भर्ती होना चाहता हूँ, I want to join the army, join the army माने फौज में भर्ती होना, ठीक है, वैसे एडमिट नहीं लिखा जाएगा। मैंने भविष्य के विषय में सोचना बंद कर दिया है, आई हैव स्टॉप्ड, मैंने बंद कर दिया, क्या बंद कर दिया है, थिंकिंग अबाउट फ्यूचर, भविष्य के विषय में सोचना। I am, I have stopped, ठीक है, मैंने बंद कर दिया है थिंकिंग अबाउट फ्यूचर, भविष्य के बारे में सोचना। तो आई होप समझ में आ गया होगा। इस आज की वीडियो में इतना ही। इसके बाद आपको जो है चैप्टर 15 पढ़ाया जाएगा, कंडीशनल सेंटेंस, शर्त वाले वाक्य, इसका ट्रांसलेशन कैसे किया जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video.